हेलो स्टूडेंट्स, आज हम zoology के पेपर थर्ड में पढ़ेंगे classification and nomenclature of enzymes. नामकरण की क्रिया द्वारा लगभग 300 एंजाइम ज्ञात किए जा चुके हैं। आधुनिक पद्धति जिसे आईएसबी कमीशन ने 1965 में स्वीकार किया, उसके अनुसार एंजाइम जिस सबस्ट्रेट पर क्रिया करता है उसके नाम के पश्च-, पश्चात सफिक्स भाग पर एज लगाकर नामांकित किया जाता है। उदाहरण के लिए मंड को, अ, माल्टोज में बदलने वाले एंजाइम को एमाइलेज, लिपिड को ग्लिसरॉल व वसा अम्ल में बदलने वाले एंजाइम को लाइपेज, प्रोटीन को अमीनो अम्लों में परिवर्तित करने वाले एंजाइम को प्रोटीएज कहते हैं। Classification of enzymes IUB International Union of Biochemistry commission ने 1965 में एंजाइमों को छह समूह में बांटा। इस वर्गीकरण का आधार अभिक्रिया का प्रकार एवं अभिक्रिया की क्रियाविधि बनाया गया है। जैसे यहाँ पर enzymes are classified according to the reaction they catalyse. कुल छः क्लासेस है और उनके सामने उनकी ये यहाँ हम देख सकते हैं। जैसे फर्स्ट क्लास एंजाइम्स की ऑक्सीडो रिडक्टेस, इनके द्वारा जो रिएक्शन कैटालाइज होती है वो oxidation reduction reaction, transferases transfer groups of atoms, hydrolases इसमें जो रिएक्शन है हाइड्रोलाइसिस, लिएजेस एड एटम्स या फिर रिमूव एटम्स और oblique from a double bond, isomerases rearrange atoms, ligases use ATP to combine molecules. Systematic name according to the International Union of Biochemistry, an enzyme name has two parts. First part is the name of the substrates for the enzyme. Second part is the type of reaction catalyzed by the enzyme. This part end with the suffix ase. Example, lactate dehydrogenase. यहाँ हम पढ़ेंगे six classes of enzymes. First one oxidoreductase, transferases, hydrolases, lyases, isomerases and ligases. Oxidoreductase catalyze the transfer of hydrogen or oxygen atoms or electrons from one substrate to another. इस वर्ग के एंजाइम एक इलेक्ट्रॉन का एक अणु से दूसरे तक स्थानांतरण व हाइड्रोजन स्थानांतरण को दर्शाते हैं। Since these are redox reactions, an electron donor oblique acceptor is also required to complete the reaction.
जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है ये A S two plus B, A plus B S two, और इसके एग्जाम्पल हैं ऑक्सीडेजेस, डिहाइड्रोजिनेजेस, रिडक्टेजेस। इस वर्ग में हमने देखा डिहाइड्रोजिनेजेस, ऑक्सीडेजेस और परऑक्सीडेजेस। सेकंड क्लास हम देखेंगे transferases. Catalyze group transfer reaction excluding oxidoreductases which transfer hydrogen or oxygen and are these are of the general form. ये एंजाइम किसी विशिष्ट समूह को एक सबस्ट्रेट एक सबस्ट्रेट से दूसरे सबस्ट्रेट तक के स्थानांतरण को उत्प्रेरित करते हैं। स्थानांतरण होने वाले समूह जैसे कि एन एच टू ट्रांसएमिनेशन में तथा फॉस्फेट फॉस्फोरिलेशन में। इसकी एग्जाम्पल है transaminases transfer amino group, kinases transfer phosphate group. या तो इसमें अमीनो ग्रुप का ट्रांसफ़र हो जाता है या फिर फॉस्फेट ग्रुप का। तीसरी क्लास आती है हाइड्रोलेजेस, कैटालाइज हाइड्रोलाइटिक रिएक्शन। ये एंजाइम जल की उपस्थिति में रासायनिक बंधों के टूटने को उत्प्रेरित करते हैं। ये अभिक्रियाएं उत्क्रमणीय होती हैं। ये ester, peptide, glycoside, acid anhydride और कार्बन कार्बन आदि बंधों को तोड़ते हैं। इसमें वाटर इन्वॉल्व होता है। एग्जाम्पल है इसके lipases, esterases, amylases, peptidases etcetera. Fourth class हम देखेंगे लाइजेस। ये catalyse non hydrolytic removal of functional group from substrates, often creating a double bond in the product or the reverse reaction such that addition of function groups across a double bond. ये एंज-, ये एंजाइम किसी अणु के दो भागों को तोड़कर उनके मध्य द्विबंध बनाने में सहायक होते हैं। ये अभिक्रियाएं उत्क्रमणीय होती हैं। Carbon, carbon carbon, carbon oxygen, carbon nitrogen और कार्बन सल्फर आदि ऐसे समूह हैं जिन पर ये एंजाइम क्रिया करते हैं। जैसे कि यहाँ देखा हमने प्रोडक्ट्स जब फॉर्म हो रहा है यहाँ पर ये रिएक्शन के बाद तो डबल बॉन्ड यहाँ बन रहा है। नेक्स्ट क्लास आती है isomerases. Catalyse isomerization reaction including epimerization and cis trans isomerization. ये एंजाइम प्रकाशीय, ज्यामितीय तथा संरचनात्मक समावयवों के अन्योन्य रूपांतरण को उत्प्रेरित करते हैं। उदाहरण सिस ट्रांस आइसोमरेजेस, एल्डोलेजेस व कीटोजेस के अन्योन्य रूपांतरण इंटरकन्वर्जन को उत्प्रेरित करने वाले आइसोमरेजेस आदि।
नेक्स्ट और लास्ट क्लास आती है ligases. Catalyze the synthesis of various bonds coupled with the breakdown of energy containing substrates, usually ATP. ये वह एंजाइम है जो दो यौगिकों के जुड़ने की अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं, साथ ही एक उच्च ऊर्जा फास्फेट पायरोफॉस्फेट भी टूटता है जो कि अभिक्रिया के लिए आवश्यक ऊर्जा प्रदान करता है। इन अभिक्रियाओं में मुख्यतः इनके एग्जाम्पल है सिंथेटेजेस, synthetase, carboxylases. Now thank you for watching.